दन्यवाद मानिवर अपने रेल मंत्रा लेके बजट पर मुझे अपनी बात कहने का उसर दिया मानिवर आज जब मैं सदन में आ रहा था विहार के बहुत सारे लोग नौजबान साथी घर पर मिलने आए और उन्होंने अपनी पीडा वेक्त की मानिवर दोहजार उन्नीस में उन्होंने रेलवे भरती बोर्ट के द्वारा निकाली गई परिच्छा में प्रारंभिक परिच्छा पास कर ली मुख्य परिच्छा पास कर ली चिकिस्सा की जाँच पास कर ली और 2019 से लेके आज तक 3 साल हो गए मानिवर आज से 10,000 नौजवान ऐसे हैं जिनको न्यूक्ती नहीं मिली जिनको आज तक ज्वाइनिंग नहीं मिली ये बेरोजगारों के प्रती आपका रवईया है बहुत ही दुरभाद के पूर्ड और पीडा दायक है और जब वो रेलवे भरती से पीडित नौजवान चात्र प्रियागराज में सडको पर उतरते हैं पटना में सडको पर उतरते हैं तो आप अपने ही देश की धरती पर उनके साथ दुस्मनों जैसा बेवार करते हैं आसू गैस के गोले छोड़ते हैं लाठियों से उनको पिटवाते हैं, घर में घुस घुस के उनको मरवाते हैं, पिटवाते हैं, ऐसा बिवहार करते हैं, जैसे मालूम पढ़ रहा है कि वो दुस्मन देश के नागरिक है, ये इस देश के नौजवानों के साथ खिलवाल मत कीजिए, और बेरोजगारों के प्र थेका प्रथा, बिजली के मेंटेनेंस में थेका प्रथा, कोच के मेंटेनेंस में थेका प्रथा, और ये थेका प्रथा जब आप लेके आ रहे हैं, तो एक तरफ आप रोजगार को मिटाने और खतम करने का काम कर रहे हैं, और दूसरे तरफ इस देश के दलितों के साथ, प आना है कि safety category में लगबग एक लाख पचास हजार करमचारियों की vacancy है लगबग एक लाख पचास हजार रिक्तियां आपके पास सिर्फ सेफटी category में है रेलवे की सुरक्षा के छेत्र में है आप वो भरती करते आपके पास maintenance के छेत्र में या जिन छेत्रों में रेल्वे में भरतियां खाली हैं वहाँ प्रती क्युंनि करते तीन bloody अगर रेल्वेइ विभाग चाहें तो पक्की सरकारे करमचारियों की कर ती दे के ञांद में electric और ची67 मन दिसकेures पड़े अब पता नहीं विट्ट मंद्री और रेल मंत्री एक साथ बैठते हैं की नहीं बैठते हैं दोनों लोग अपस में चर्चा करते हैं की नहीं करते हैं विट्ट मन्द्री जी कहती हैं रेलवे की 26% समपत्तियां हम बेचेंगे लगबग 1,50,000 करोन रूपए रेल की संपत्ती बेच के हम अर्जित करने का काम करेंगा और मेरे पास तारीक है 31,000 करोड रुपए की टेंडर इन्हों ने निकाला जिसमें से महत्र 7,200 करोड रुपए का इनको आय हुई बाकी लोगों ने टेंडर में हिस्सा ही नहीं लिया तो आप एक तरफ लोगों के बीच में तो यह कहते हैं कि हम निजी करन नहीं करेंगे लेकिन निजी करन करने के लिए जितनी भी आप योजनाय ला सकते हैं रेलवे के अंदर वो लाने का काम करते हैं दूसरी बात मानेवर मैं इनका पढ़ रहा था कि रेलवे में पिछले पांच वर्सों से लगातार आमदनी में कमी आ रही हैं लगबत 7.8 प्रतिसत इनकी आमदनी घटी है आमदनी भले ही रेलवे की घट रही हो भले ही आपने पिछले दिनों में रेलवे के प्लेट फॉर ये आकड़े बताते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप अपने राजनितिक कारणों से रेल्वे को घाटा पहुंचाने के लिए तयार रहते हैं। को तीर थेत्रा कराने से आपको परहज है और मैं मंत्री जी बैठे हैं बड़ी बिनम्रता पुर्वक आप से पूछना चाहता हूं दिल्ली के एक निर्वाचित मुख्य मंत्री को रेल विभाग इसी दिल्ली में वह उन बुजुर्ग यात्रियों से स्टेशन पर मिलने जा र रहे थे और उन बुजुर्गों से मुलाकात को रोकने का काम रेल वे विभाग ने किया और मंत्री जी आप आई-एस रहें जिला अधिकारी रहें उरीसा में आप आई-एस के तोर पे नौकरी कर चुके हैं इस प्रकार का बेवहार मत की जी एक मुख्य मंत्री के साथ आप को पची सो फोन मैंने किया पची सो बार आपके विभाग के करमकारियों को मैंने सूचना दी मुख्यjar मंत्री के हवाश से आपको सूचना गई उनकी यात्रा का विरोधाद कू कर से ईध़्रेक ने कम करने पर क्यों लगे हुए और बिंद केज रिवाल का इतने इतने अस्तने प्रफांट सब्सक्राद क्यों करते हैं चुनाओ लड़िया न चुनाओ का सीनरे के प्रदान विश्टी बार तीन बार दिली में इनकी जमाने जब थो गई मानवाद एक बार स्कूटर पाटी बन गए तीन सीट आई दूसरी बार इनोवा पाटी बन गए आठ सीट आई तीन बार से हार रहे और अभी MCD के चुनाओं में चुनाओं से भाग रहे करें केजरिवाल का सामदा नहीं कर सकते हैं चुनाओं से इतना डरते हैं आप लोग देश के प्रदान मंत्री की छवी खरात तर रहे हैं आप लोग देश के प्रदान मंत्री कहते हमारा 56 इंज का सीना है आप लोग कहते ह हमारा हमारी दुनिया की सबसे बड़ी पाटी है दुनिया की सबसे बड़ी पाटी M.C.D. के चुनाओं से भाग रही है डर रही है केज रिवान से आप लोगों को शर्मनी आती तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ मैं खतम कर रहा हूँ सर ये गंबीर मामला है हम लोग सांसद है रेल मंत्री जी हम लोग सांसद है आपके पास हमेशा कोई पैरवी करने के नेने आते और नरोज रोज आपको फोन करते हैं लेकिन अगर हमारे निर्वाचित मुक्ष मंत्री को आपका रेलवे विवाग अपमा करना चाहेंगे आप फोन पर नहीं आएंगे कोई जवाब नहीं देंगे Lima RIGHT तैक नहीं है ये बहुत ही बहुत ही दुखत प्र वहार है आपको डिली की सरकार मुनाफे गया गती है बिली की सरकार रेलवे की तीत्या प्रहर कराती है और आप इस प्रकार का वहार करेंगे ए इस प्रकार ने और इसलिए ने चाहिए एक अंतिम बात कहके खतम कर रहो है पर अभी दूसरों को तो आपने 12-12 मिनट बुलवाया सथ हमारी वार हमारी जब बारी आती है उदर से चिलाने लगते हैं आपके पाइट के दिते समय होता है उसी आपमेसा वहां चुनाओ से बाते कि चुनाव आयोग जैसी संस्था को अपनी कट्पुत्री बना रहे सर कहां बोलें लोग यह कहां जाए अपनी बात आप रेल मंत्री जी थोड़ी संवेदन सीलता लाइए अपने प्रती बुजुर्गों के प्रती आपने बुजुर्गों की कंसेशन खतम कर दी रेलवे में आप थोड़ी संवेदन सीलता लाइए कुलियों के लिए लालू परसाद यादो जी जब रेल मंत्री थे उन्होंने योजना लागू की थी उनको नौकरी देने के लिए अब देखो कुलि कि अब बुजुुर्गों के लिए इस देश के कुलियों के लिए जिनके ऊपर एक फिल्म बनी थी गाना था सारी दुनिया का बोज हम उठाते हैं उन बोज उठाने वालो के लिए देश के रेल मंत्री लालू परसाद यादो जी ने नौकरी देने की विवस्ता हमा की थी आज वो मारे मारे फिर रहे हैं अपली केसन देते हैं दन्यावाज बाइब दन्याबद एपके खाते हैं उन्की सब्सक्राइट तो इसलिए इस देश के नोजवानों को इन लोगों ने कहा इन लोगों ने कहा माननेवर यूपी के नोजवानों को जाके प्रदान मंतरी ने तकोरा योजना दे दी पहने पकोरा योजना अभी तकोरा योजना अरे भारे